अगर अभी आप पांचवी क्लास में हो और Navodaya Vidyalaya का एग्जाम देना चाहते हो छठी क्लास में एडमिशन के लिए, जिसे हम JNVST बोलते हैं, यानी कि जवाहर Navodaya Vidyalaya Selecetion Test, तो इस JNVST के बारे में यहाँ पे हम बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स को डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपका पेपर कितने ड्यूरेशन का होता है, यानी कि आपको कितना टाइम मिलेगा पेपर को सॉल्व करने में, कितने क्वेश्चंस होते हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, कौन-कौन से विषय से आपसे सवाल पूछा जाएगा, कौन सा विषय सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कौन सा विषय कम महत्वपूर्ण है, किस विषय से कितने सवाल पूछे जाएंगे, Negative Marking होगी कि नहीं होगी, ये सारी की सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टाइम से। आपका जो पेपर होता है JNVST का, Navodaya Vidyalaya का, वो सुबह साढ़े ग्यारह बजे स्टार्ट होता है, दोपहर में डेढ़ बजे खत्म होता है, यानी कि आपको मिलेंगे टोटल दो घंटे। दो घंटे आपको मिल रहे हैं। इन दो घंटों में जो आपका पेपर है उसमें टोटल 80 सवाल होंगे, 80 Questions in 2 hours. और इन 80 क्वेश्चंस का जो वेटेज है, जो आपका टोटल नंबर है, वो होता है 100, यानी कि दो घंटे में आपसे 80 सवाल सॉल्व करने हैं, 100 मार्क्स के सवाल होंगे, 100 मार्क्स का आपका पेपर होता है। ठीक है, अब अगर हम इन 80 सवालों को एक एक करके देखते हैं कि किस विषय से कितने सवाल पूछे जाते हैं, तो आपके टोटल 3 विषय होते हैं। सबसे पहला होता है मेंटल एबिलिटी टेस्ट या फिर मानसिक योग्यता परीक्षा। दूसरा जो होता है वो होता है अर्थमेटिक टेस्ट यानी कि मैथमेटिक्स, गणित। तीसरा होता है लैंग्वेज टेस्ट यानी कि भाषा परीक्षा। तो ये तीन टेस्ट होते हैं अपने। तीनों में से जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो होती है मानसिक योग्यता परीक्षा। तो जो सबसे पहले सवाल पूछे जाएंगे वो मानसिक योग्यता के होंगे, यानी कि आपसे टोटल 40 सवाल पूछे जाएंगे मेंटल एबिलिटी के, जो 50 नंबर के होंगे। ठीक है, ये अपना पहला सेक्शन होता है मेंटल एबिलिटी, 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। दूसरा सेक्शन अपना होता है गणित का, जिसके अंदर आपसे टोटल 20 सवाल पूछे जाएंगे, 25 नंबर के होंगे। तीसरा सेक्शन अपना होता है लैंग्वेज का। अब ये कौन सी लैंग्वेज होगी? आपने जो लैंग्वेज अपने एप्लीकेशन फॉर्म में भरी है, जब आपने फॉर्म अप्लाई किया था Navodaya Vidyalaya का, तो जो लैंग्वेज सेलेक्ट की थी, जो भाषा सेलेक्ट की थी, उसी भाषा का पेपर होगा। यानी कि अगर आपने हिंदी सेलेक्ट की थी तो हिंदी का पेपर होगा, अगर आपने इंग्लिश सेलेक्ट की थी तो इंग्लिश का पेपर होगा। ठीक है, तो इसमें भी आपसे फिर से टोटल 20 सवाल पूछे जाएंगे, 25 नंबर के सवाल होंगे। तो ऐसे अगर अपन सबको जोड़ देते हैं तो आपके कितने क्वेश्चंस हो गए? टोटल 80 सवाल हो गए। There will be total 80 questions of 100 marks in 2 hours. दो घंटे में 80 सवाल सॉल्व करने हैं, 100 नंबर के सवाल है। ठीक है, अब ये 100 नंबर के कैसे हुए? अगर आपने सही जवाब दिया तो आपको मिलेगा एक क्वेश्चन का एक पॉइंट दो पाँच नंबर, यानी कि सवा एक नंबर, ठीक है। सही जवाब देने पे आपको मिलता है एक पॉइंट पच्चीस मार्क्स। अगर आपने गलत जवाब दे दिया, अगर आपने जो आंसर टिक किया है वो अगर गलत हो गया तो कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, आपको मिलेंगे जीरो नंबर, आपका कोई मार्क्स कटेगा नहीं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको कोई गैस करना है, अगर आपको श्योर नहीं है कि इस सवाल का जवाब यही होगा लेकिन आपको जवाब देना है, तो आप जवाब दे सकते हो क्योंकि आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है, दो घंटे का पेपर हो रहा है, अस्सी सवाल पूछे जा रहे हैं टोटल तीन सेक्शंस के, और वो आपके सौ नंबर के हैं। सही जवाब दिया तो एक क्वेश्चन का मिलेगा एक पॉइंट दो पाँच मार्क्स, अगर गलत जवाब दिया तो नो नेगेटिव मार्किंग। बहुत अच्छी बात है, ये तो बहुत खुशी की बात है कि आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी उसके अंदर। अब यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। जब हम बोलते हैं कि दो घंटे आपको मिल रहे हैं तो वो टोटल एक बुकलेट मिल जाती है, यानी कि आपको एक सिंगल पेपर मिलेगा जिसके अंदर तीनों सेक्शन होंगे। गणित का सेक्शन भी होगा, आपकी भाषा का सेक्शन भी होगा और मेंटल एबिलिटी का भी सेक्शन होगा। वो तीनों सेक्शन आपको एक साथ मिल जाएगा दो घंटे के लिए। हर आधे घंटे के अंदर एक घंटी बजाई जाएगी परीक्षा में, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि आधा घंटा निकल गया। तो पहली घंटी बजी मतलब आधा घंटा निकल गया, फिर से जब घंटी बजी मतलब एक घंटा निकल गया, फिर से घंटी बजी डेढ़ घंटा निकल गया, और लास्ट वाली बजेगी तो आपका पेपर ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको हर आधे घंटे पे घंटी सुनाई देगी, जिससे आप पता लगा सकते हो कि कितना टाइम बचा हुआ है और कितने सवाल बचे हुए हैं। तो ये कुछ जरूरी चीज़ें हैं जो आपके दिमाग में पहले से होनी चाहिए, क्योंकि आप एक पेपर की तैयारी कर रहे हो और कॉम्पिटिशन काफ़ी रहता है नवोदय के पेपर में भी। तो ये सब चीज़ें आप अपने दिमाग में रखो। अगर आप किसी को ट्यूशन दे रहे हो, आप टीचर हो, तो आप ये चीज़ें उनको समझाइए अपने बच्चों को, और अगर आप खुद सेल्फ स्टडी से तैयारी कर रहे हो, बच्चे हो, तो ये सब चीज़ें अपने दिमाग में रट लो और समझ लो, ठीक है। तो इस चैनल पे हम पूरी की पूरी गणित पढ़ने वाले हैं, क्योंकि गणित बहुत ज़्यादा हार्ड लगती है बच्चों को, तो गणित हम यहाँ पे पूरी सुलझा देंगे। एक एक सब्जेक्ट को, एक एक टॉपिक को पूरा डिटेल में देखेंगे और आपको गणित से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। थैंक यू एंड अच्छे से तैयारी करो, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो, जिससे कि आपको पेपर में कोई प्रॉब्लम नहीं हो।